नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। भगवान गणेश का फोटो आमतौर पर मेन गेट पर लगाते हैं। जब भी आपके घर बनते हैं, नए मकान आप बनाते हैं, तो उसके बाद पूजा के पहले या पूजा के दौरान आप भगवान गणेश का फोटो अपने मेन गेट पर अवश्य लगाते हैं। लेकिन अगर भगवान गणेश की फ़ोटो लगाने में आपसे कोई चूक हो जाए, कोई गलती हो जाए, तो आपके घर में दरिद्रता आ सकती है। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि भगवान गणेश का फोटो मेन गेट पर कैसे लगाएं ताकि आपके घर में जो दरिद्रता आने की संभावना है उससे आप बच सकें। तो हम सीधा चलते हैं कि अगर भगवान गणेश का फोटो गलती से आपके मेन गेट पर सही तरीके से अगर नहीं लगा है तो उसके क्या परिणाम हो सकते हैं। तो उसके पहले हम आपको बताते हैं कि गणपति प्रथम पूज्य है। हर पूजा से पहले उनकी पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि कोई भी शुभ कार्य से पहले गणपति की पूजा करने से कार्य में सफलता मिलती है। मंगल मूर्ति की पूजा से सब मंगल तो होता है, लेकिन अगर उनकी पीठ का दर्शन करना शुभ नहीं माना जाता है, तो इसलिए भगवान गणेश का पीठ का दर्शन आपको कभी नहीं करना है। गणेश जी का हर अंग शुभता का प्रतीक है, लेकिन शास्त्रों में कहा गया है कि भगवान गणेश के पीठ के दर्शन कभी नहीं करने चाहिए, ऐसा करना अमंगलकारी होता है। इसके साथ साथ गणेश जी का फोटो लगाने की क्या सावधानी है? सबसे पहली बात, गणपति के दर्शन हमेशा सामने या फिर दाएं या बाएं से करना चाहिए। कभी भी गणपति जी का दर्शन पीछे से नहीं करना चाहिए। गणेश जी को वास्तु का देवता भी कहा जाता है। अगर घर में वास्तु दोष है तो पूजा करके गणपति की मूर्ति का स्थापना करने से दोष खत्म हो जाते हैं। आमतौर पर लोग घर के मेन गेट पर गणेश जी का फोटो लगाते हैं, लेकिन लगाते लगाने में गलती कर जाते हैं। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि भगवान गणेश का फोटो आप मेन गेट पर कैसे लगाएं। लेकिन उसके पहले हम आपको समझाते हैं कि ऐसा मैं क्यों आपको बता रहा हूं, क्यों गणेश जी का पीठ आपके घर के तरफ नहीं होना चाहिए, ऐसा क्यों होता है। देखिए, ऐसा माना जाता है कि भगवान गणेश के पेट में सुख और समृद्धि का वास माना गया है, जबकि भगवान गणेश की पीठ पर दरिद्रता का निवास होता है। गणेश जी के कानों को ऋचाओं का वास माना जाता है। यदि कोई गणेश जी की पीठ का दर्शन करता है तो उस पर दरिद्रता का प्रभाव बढ़ जाता है। तो इसीलिए जब भी आप अपने घर के मेन गेट पर गणेश जी का फोटो लगाते हैं या कोई चित्र लगाते हैं तो इसमें आपको खास ध्यान रखना है। तो आप ध्यान क्या रखना है, इस बात पर हम चर्चा करते हैं। देखिए, वास्तुशास्त्र के अनुसार गणेश जी का फोटो अपने मेन गेट पर इस तरह से लगाएं ताकि गणेश जी का पीठ आपके घर के तरफ नहीं होनी चाहिए, गणेश जी का पेट आपके घर के तरफ होनी चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि गणेश जी के पीठ में दरिद्रता का वास होता है। अगर गणेश जी का पीठ आपके घर के तरफ होगा तो आपके घर में दरिद्रता आने की संभावना बढ़ जाएगी या बढ़ सकती है। तो हमेशा ये ध्यान रखें, जब भी आप गणेश जी को अपने घर के मेन गेट पर लगाते हैं तो उसको इस तरह से लगाएं ताकि गणेश जी का पीठ बाहर की तरफ हो। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, अगर आपने गणेश जी का फोटो लगा ही दिया है गलत तरीके से तो क्या एडजस्टमेंट कर सकते हैं वास्तु के अनुसार? कभी-कभी सारे लोग क्या करते हैं कि अपने घर के मेन गेट पर एक सीमेंटेड गणेश जी का फोटो लगा देते हैं। अब उसको तोड़ना है या फोड़ना है, इसको करने में आपको परेशानी हो सकती है। तो इसका एक उपाय है जिसको आप एनर्जी को बैलेंस कर सकते हैं। तो अगर आपने फोटो इस तरह से लगा दिया है ताकि गणेश जी का जो पीठ है वो आपके घर की तरफ है, तो आप अपने घर के अंदर की तरफ एक गणेश जी का same same to same photo लाइए और इस तरह से लगाइए कि गणेश जी का जो पीठ है उसके पीठ के ठीक सामने दूसरा फोटो अपने घर के तरफ लगाइए ताकि गणेश जी का जो पेट है वो आपके घर की तरफ हो। तो दोनों पीठ, जो बाहर वाले गणेश जी है, जो आपके घर के अंदर वाले गणेश जी हैं, उसका पीठ आमने सामने एक साथ आप उसको लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि गणेश जी का जो पीठ का एनर्जी है, जो नेगेटिव एनर्जी है, जो दरिद्रता का एनर्जी है, वो बैलेंस हो जाएगा और इससे आपके घर में जो दरिद्रता की आने की संभावना होगी वो कम हो जाएगी। लेकिन आप इन बातों का ध्यान रखें, जब भी आप अपने घर के मेन गेट पर भगवान गणेश का फोटो लगाते हैं तो फोटो इस तरह से लगाएं कि उसका पीठ घर के बाहर की तरफ हो, तभी इसका फायदा आपको मिल सकता है। अन्यथा गणेश जी का फोटो लगाने से मेन गेट पर कोई फायदा आपको नहीं मिलेगा, उल्टा इससे आपको हानि हो सकती है। तो आज मैंने आपको बताया कि भगवान गणेश का फोटो मेन गेट पर किस तरह से लगाएं ताकि आपके घर में सुख समृद्धि हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी जब नए मकान की शुरुआत करते हैं, नए मकान बना लेते हैं, जब गृह प्रवेश होता है तो उस समय भगवान गणेश का फोटो अगर मेन गेट पर लगाना चाहते हैं तो इन चीज़ों का ख्याल रख करके अगर वो भगवान गणेश का फोटो लगाएंगे तो उसके घर में भी सुख समृद्धि का वास होगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।